नमस्कार, welcome to Exserviceman India YouTube channel. Life certificate हर साल हर गवर्नमेंट पेंशनर को सबमिट करना पड़ता है during the month of November. पर इस साल गवर्नमेंट ने कुछ मेजर चेंजेस किया regarding submission of life certificate for pensioner. तो आज इस वीडियो में हम देखेंगे कौन सा वो बिग चेंजेस है और इसके लिए हमें क्या एक्शन लेना पड़ेगा, हम कैसे स्मूथली life certificate सबमिट करेंगे ताकि हमारा Pension ना रुके, Pension कंटिन्यू रहे और life certificate जमा करने में भी कोई दिक्कत ना हो। ये सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए सारी इन्फॉर्मेशन इसका जान लेंगे इस वीडियो में। पर मेन वीडियो में जाने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि अगला वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। सो फ्रेंड्स, जैसे कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं कि life certificate हर साल हमें नवंबर में जमा करना पड़ता है। पर ये life certificate जमा करने का जो अलग-अलग मोड है वो आप जानते हैं। एक है डिजिटल life certificate और दूसरा है ऑफलाइन, यानी कि ट्रेडिशनल जो सिस्टम था, आप बैंक में जाके भी अपना life certificate जमा कर सकते हैं। जो आईटी ओरिएंटेड है, जिनके पास आईटी का सारी रिसोर्सेज है, वो डिजिटल life certificate घर बैठे आप अपने खुद से आप जमा कर सकते हैं। इसके लिए आपको क्या चाहिए? आपको चाहिए एक बायोमेट्रिक डिवाइस चाहिए और एक मोबाइल या फिर लैपटॉप चाहिए। कैसे करेंगे? जो ऑथोराइज्ड डिवाइस है, जो ऑथोराइज्ड डिवाइस है जीवन प्रमाण का, जो कंपेटेबल डिवाइस है बायोमेट्रिक डिवाइस, वो आपको मार्केट से लेना पड़ेगा। उसके बाद आपने क्या करना है, अपना एंड्रॉयड फ़ोन या अपना विंडोज़ पीसी में जाके आपने जीवन प्रमाण वेबसाइट से आपको उनका जो ऐप है वो ऐप को डाउनलोड करना है। ऐप को डाउनलोड करने के बाद आपका जो कंपेटेबल बायोमेट्रिक डिवाइस है उसके साथ आपका जो ऐप है उसको कॉन्फ़िगर करना है और उसमें केवल मात्र कुछ इन्फॉर्मेशन आपको देने होंगे, जैसे कि आपका आधार नंबर, आपका बैंक अकाउंट नंबर और आपका पीपीओ नंबर। ये तीनों चीज़ अगर आप दे देंगे तो ये तीनों आपस में कनेक्ट हो जाएगा, आपका बैंक, आपका आधार एंड आपका पीपीओ। ये तीनों चीज़ जब कनेक्ट हो जाएगा, आप अपना बायोमेट्रिक एक्सेस यानी कि आप फिंगरप्रिंट दे के आप अपना जो आधार का जो डाटा है उसको आप एक्सेस कर सकते हैं और और आधार का जो डाटा है उसका थ्रू life certificate जनरेट कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, अगर आप आईटी ओरिएंटेड है, आईटी में आपका एक्सपर्टाइजेशन है, गवर्नमेंट का जीवन प्रमाण का जो डिजिटल life certificate सबमिट करने के लिए जो website है वो website आप देख लीजिए। यहाँ पे जो सारे process दिया हुआ है, एफ ए क्यू है, यानी कि आपका जो फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस है, क्या क्या दिक्कत हो सकता है उस हिसाब से एफ ए क्यू भी दिया हुआ है। तो ये सारी चीज़ों को देखकर आप अपना life certificate जमा कर सकते हैं। अब आते हैं जो ट्रेडिशनल सिस्टम। ट्रेडिशनल सिस्टम में आप जैसे पहले life certificate जमा करते थे, यानी कि एक life certificate वाला फॉर्म आपको फिलअप करना है और जिसमें आपका अपना आधार नंबर, आपका मोबाइल नंबर, आपका पीपीओ नंबर और आपका बैंक अकाउंट नंबर, ये सारी चीज़ों को देकर आप बैंक में सबमिट करेंगे और बैंक मैनेजर ऑथेंटिकेट कर देंगे तो आपका life certificate जनरेट हो जाएगा। और life certificate जब जनरेट हो जाता है तो उसका एक आईडी आपका मोबाइल फ़ोन में आ जाएगा। यह है सिंपल जो ट्रेडिशनल सिस्टम है, ऑफलाइन सिस्टम है। तो ये सिस्टम ज़्यादातर लोग अवाइल कर रहे हैं। अगर आपके पास सुविधा है, आप घर बैठे डिजिटल life certificate कर सकते हैं या फिर गवर्नमेंट का कुछ कुछ सिटीजन सर्विस सेंटर है वहाँ जाके भी आप कर सकते हैं। अगर आपके पास ये सुविधा है तो बहुत ही अच्छा है, नहीं है तो आप बैंक में जाके डायरेक्ट सबमिट कीजिए। अब आते हैं जो चेंजेस है। चेंजेस क्या किया इस समय गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने ड्यू टू कोविड नाइन्टीन जो क्राइसिस है, इस क्राइसिस का वजह से कुछ मेजर चेंजेस लेके आया। जैसे कि पहले सिस्टम था, आप फर्स्ट नवंबर से लेकर के थर्टी नवंबर तक का आपका समय, आपका जो टाइम लिमिट था, उस समय के अंदर आपने life certificate सबमिट करना था। अगर नहीं किए तो आपका Pension नेक्स्ट मंथ से डिसकंटिन्यू हो जाता था। पर इस बार क्या किया गया, ये जो life certificate जमा करने का जो डेट है वो थोड़ा सा एक्सटेंड हो गया। जैसे कि आप अगर बिलो 80 इयर्स है आपका एज, तो आप life certificate को फर्स्ट नवंबर फर्स्ट नवंबर से लेकर के थर्टी फर्स्ट दिसंबर का अंदर आप जमा कर सकते हैं किसी भी मोड से, या आप ट्रेडिशनल मोड से या फिर डिजिटल life certificate आप जमा कर सकते हैं। और अगर आप सुपर सीनियर सिटीजन यानी कि आपका एज अगर 80 इयर्स से ज़्यादा है तो आपके लिए ये समय सीमा जो है तीन महीने का है। आप फर्स्ट अक्टूबर से लेकर के थर्टी फर्स्ट दिसंबर इस पीरियड का दौरान कभी भी आप अपना life certificate जमा कर सकते हैं। और भी सुविधा है, अगर आप बैंक तक नहीं आ सकते हैं, डिजिटल life certificate जनरेट नहीं कर सकते हैं, तो आप अपना पीडीए यानी कि आपका बैंक को आप रिक्वेस्ट करेंगे तो बैंक अपना रिप्रेजेंटेटिव आपका घर में भेजेगा जो आपका life certificate वीडियो मोड में आपका life certificate ऑथेंटिकेट कर देंगे, यानी कि कोई डिवाइस ले जाएगा आपके पास और उस डिवाइस का जो वीडियो कनेक्टिविटी है वो कनेक्टिविटी रहेगा आपका बैंक का ब्रांच मैनेजर के साथ, और इस वीडियो कम्युनिकेशन के थ्रू आपका जो life certificate इनिशिएट हो जाएगा। सो फ्रेंड्स, ये था जो मेन चेंजेस था। और आपके लिए फिर मैं टाइम लिमिट एक बार और बता देता हूँ। नॉर्मल पेंशनर के लिए है फर्स्ट नवंबर से लेकर के थर्टी फर्स्ट दिसंबर, इस समय के दौरान आपको life certificate जमा करना ही करना है। और जो लोग 80 इयर्स से ज़्यादा है जिनका एज, उनके लिए गवर्नमेंट ने एक मंथ का और ज़्यादा टाइम दे दिया, यानी कि अबव 80 इयर्स का जो Pensioners है वो life certificate जमा कर सकते हैं फर्स्ट अक्टूबर से लेकर के थर्टी फर्स्ट दिसंबर, थ्री मंथ्स का टाइम उनके लिए है, वो घर बैठे भी जमा कर सकते हैं। अगर बैंक तक पहुंचने का सुविधा नहीं है, दिक्कत है, फिजिकल या मेडिकल इलनेस है, तो आप बैंक को रिक्वेस्ट कर सकते हैं, बैंक अपना रिप्रेजेंटेटिव आपका घर भेज देगा। सो फ्रेंड्स, ये था सारी इन्फॉर्मेशन। और आगे का कोई भी इंफॉर्मेशन, life certificate या Pensioners का जो भी इंफॉर्मेशन हमें मिलता रहेगा, आप आपको सूचित करते रहेंगे। और इसके लिए आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। जय हिंद, जय भारत।